भाग बच्चो ये हैं आपकी हिंदी पाठ माला अनुभूंच और आज हम अध्यायाट का अध्यायाट पेड से मुलाकाद पाठ परचे पेड़ पौदे हमारी प्रयावरण के अभिन अंग है पेड़ हमारी कई तरह की जरूरतों को पूरा करते हैं जरा सोचें क्या आपने क जबी व्रिक्षा रोकन किया है मनुश्य और पेड एक दूसरे के पूरक है पेड काटने से मनुश्य को सबसे आदा खत्रा है आज विक्षार ओपन दिवशे आज पेड लगाने का बटा दिवशे विद्याले में बहुत चहल पहल है सभी बच्चों को भाती-भाती के बीज दिए गए भाती-बाती मतलब बटा तरह-तरह के बीज गुर्सीन की कक्षा के छभी चात्र बीज बोने में लगे हुए थे पहले वे बीज को धर्दी में गारते फिर उसे अच्छी तरह से मिट्टी से ढगते इसके बाद उस पर पानी छड़कते थे गुर्सीन को ये काम बिल्कुल अच्छा नहीं लगा कड़ी धूप से बचने के लिए वे एक पेड की ठंडी छाओं में जाकर बैड़ गई तुम प्रिक्षार उपर नहीं कर रही आवाज सुनकर गुर्सीन ने इधर उधर देखा मैं पेड बोल रहा हूं ये सुनकर गुर्सीन बोली मैं अपने हाद गंदे नहीं करना चाहती हम तुमें धूप और वर्षा से बचाते तुम हमारे लिए इतना भी नहीं कर सकती पेड ने बिटा उससे का कि तुम हाद गंदे नहीं करना चाहती और हम आपको धूप और वर्षा यानि बारिस से बचाते वो सोचकर गुर्सी ने पूछा, हम इतना छोटा सा बीच धर्दी में गाड़ते हैं, उससे इतना बड़ा पेड कैसे बन जाता है? प्रकड़ती से हमें हवा पानी प्रकाश मिलता है, इनकी सहायता से 20 से फेले अंकुर निकलता है, अंकुर से पोधा बनता और पोधे से फिर पेड बनता है, पेड बूला, गुर्सीन ने जैसे पत्ते की और हाथ बढ़ाया, पेड चिलनाया, उसे तो नमत, ये पत्ते हमारे लिए भोजर मनाते हैं गुर्सीन ने एकदम अपना हाथ पीछे खीच लिया और एक लंबी सांस ली तुम सांस द्वारा जो सुध हवा अपने अंदर लेते हो उसे भी हम ही परदान करते हैं पेड गर्व से बोला हाँ मुझे पता है इस सुधावा को ऑक्सीजन कहते हैं गुर्सीन बोली और चलने लगी कहां चली बिटियारानी पेड ने पूछा अरे दिन निकला जा रहा है मुझे बहुत सारे बीच बोले हैं आज विक्षर ओपन दिवस से हस्ते हुए गुर्सीन पूली पेड मुस्कुराया उसने अपनी टहनिया एव पत्ते हिला कर गुर्सीन को अलविदा कहा आव ये भी जाने हमारी सास दोरा छोड़ी गए असधवा को कार्बन डायाक्साइड कहते हैं व्रिक्ष कार्बन डायाक्साइड लेते रोक्सीजन छोड़ते हैं प्रयाव धन्यवाद बच्चो